हलो फ्रेंद्स हुआ यू विल्कम बैक टो आर यूटूब चनल सीजी वी अपम द्वारे लिएगे एक्जाम्स में अंसीन पैसेज के जो कोस्टन्स होते हैं वो किस तरह से होते हैं और उनके आंसर किस तरह से आपको लगानी चीव वह हम इस विडियो में चाने वाले हैं वीडियो में अंतक बने रही है और देखिए कि कैसे किसी भी अंसीन पैसेज को आप आसानी से सॉल करके उनकी आंसर लगा सकते हैं चले तो फिर वीडियो स्टार्ट करते है, यह जो कोस्टन पेपर आप लोगों को दिख रहा है, यह है 2017 का TT exam जो हुआ था, जो व्यापम के द्वारा लिया जाता है, वो ऐसे questions हम इसलिए डिसकस कर रहे हैं, क्योंकि हम अपने आने वाले exams के लिए व्यापम के pattern को समझना चाह चाहे वो questions हो, unseen passages या comprehension का, या वो question है English Pedagogy का, तो युस एडिवे हम comprehension वाले questions देख लेते हैं, चले तो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं, यह एक unseen passages है जो आया हुआ था, इस question paper में, देखिए, unseen passages को थोड़ा सा समझने की questions करते हैं, और इसके questions लगाएंगे, ठीक है, Many men and women are so money minded, that they do not undertake any serious work that does not pay, देखिए, क्ली बार आसा होता है, कि किसी को passage पढ़ती ही समझ में आ जाता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे candidates होते हैं, जिनको थोड़ा सा समझने में problems होती है, वैसे लोगों को ने इसको दो बार पढ़नी जीए, ठीक है, Many men and women are so money minded, बहुत सारे इसे बहुत सारे serious काम को भी नहीं करते हैं, जिनसे क्या नहों, does not pay, जिनसे पैसा ना मिले या payment ना मिले, है न, ऐसे काम को भी नहीं करते है, money minded होते हैं, ठीक है, आगे देखो, they believe that, उन लोगों को लगता है, कि believe करना मतला विश्वास करना, they believe that, it is foolish to exert themselves for study in brain work which cannot be converted into cash, ऐसे आप लोगों को रहा sentence voice पढ़नी चाहिए, ठीक है, एक एक sentence को एक बार पढ़ो, और क्या बोलते हैं, उसको समझो, ठीक है, तो जैसे हमने पहले यहां से यहां तक पढ़ा, और उसको मतलब निकाले, और उसके बद हम यहां से यहां तक को समझते हैं, ठीक है, पहले sentence में हम मुर्खता है तू एक्सर देमसेल पर पढ़ाई में या किसी भी तरह कि ऐसे काम में टाइम वेस्ट करना फुलिशने साय मुर्खता है जिसमें पैसा नहीं मिलता है ना आपर देखिये विच के नॉट बी कनवर्टे इंटू कैस्टिक अगे देखो हाइड वर्क और ली फॉर इंटेलेक्ट वोली एस देखे टू मातेरियाल प्रोस्पारिटी एंड परसुनल्मेंटल डिवलॉपमेंट एस फॉलिश फैड उन लोग सीर्फ उनी चीजों को इंटेलेक्ट्चोल या बहुत अच्छा काम समझते हैं जिन से क्या हो मातेरियल प्रोस्पारिटी मिली उन जो सुक सुविधाओं के चीज़ें होती है उसको material prosperity या समरिद्धी उन लोग मानते हैं तो उन ही लोगों को क्या करते है अपने personal जो रिगार्ड है या personal जो enjoyment है उसका source उन लोग मानते है ठीक है बाकी चीज़ों को समझते हैं या मुर्खता समझते हैं आगे देखो this miserable materialistic psychology is very deep rooted in all class of society यह जो materialistic psychology है वो सिर्फ अमीरों में नहीं बलकि all class जितने भी असेस होते हैं poor, rich, medium, family सभी लोगों में पाय जाती है ऐसा नहीं कि जो rich लोग होते हैं सिर्फ वही लोग materialistic psychologist के होते हैं या materialistic mentality के होते हैं ठीक पढ़ी है यह mentality पाय जाती है आगे देखिए rich and poor all suffers from it है वही बात जो हमने discuss किया इन old working woman complained to me of her son's habit of occasionally buying some books inside यहां पर यह बोला जा रहा है कि एक old woman working woman ने मेरे से यह complaint किया कि उनकी बेटा है उनका एक habit है वो क्या करता है occasionally buying some books अकसर वो क्या करते रहता है occasionally means अकसर है याद रख he waste his money on books और वो lady क्या बोलती है उनको कि वो पुस्तकों में अपना पैसा वेस्ट करते है what good are they to him उनके लिए क्या अच्छा है he is a carpenter not a schoolmaster वो क्या है वो लड़का एक carpenter है carpenter का का काम करते है वो कोई schoolmaster नहीं जो इतना सारा book खरीत तरह तो इस तरह से mentality लोगों में पाई जात करते हैं जिनसे पैसा बने उन लोग future का नहीं सोचते है यह basic concept है इस passage का आप चली कोशन अंसरस देखते है insulated तो insulated पहला कोशन है यहाँ पर pick out the word which is most nearly opposite in the meaning to the following word as used in the passage opposite पूछा है कि इसका occasionally का जैसे कि अभी मैंने कुछ time पहले ही बताया occasionally means होता है कभी-कभी occasionally है तो इसका opposite sometimes कभी मतलब होता है कभी-कभी rarely means भी होता है कभी-कभी तो यह तो दोनों significance हो गया frequently means होता है अक्सर frequently means क्या होता है अक्सर तो यहीं इसका opposite हो जाएगा okay इस नली का opposite क्या होगा frequently ठीक है अगला कुशन देखिए question number 70 को which of the following is true in the context of the passage सही कून सा है है ना देखो the reach are materialistic जो अमी है सभी लोग होते हैं ऐसा पड़े हमने ना people from all walks of life में exhibit materialistic यह सही है सभी तरह के जो लोग होते है वो materialistic या money-minded होते है no one is बोला है इसमें only women बोला तो यह दोनों भी गलत है option number 20 का सही answer हो जाएगा जैसा कि आप देख पा रहे है है ना people from all walks of life ठीक है सभी तरह के जो life style वार लोग होते हैं वो money-minded होते हैं आगे देखो next question है according to the passage passage के अनुसार money-minded people value money-minded people किस चीज को value देते हैं intellect को study को material benefits को की authentic pleasure को तो option number C जैसे कि आप देख पा रहे है material benefits को उन लोग क्या देते हैं value देते हैं material benefits मतलब बहुँच सारे lifestyle के जो material है जिससे अपनी जिन्दगी को अच्छा और comfortable बना जा सके है ना वैसे चीज़ों को उन लोग क्या करते हैं value देते हैं अगला question देखी को question number 72 को pick out the word which is most nearly the same in the meaning to the following word in capitals as used in the passage key same पूचा गया है जो नीचे word दिया गया है उनका same meaning मतलब synonyms की मतलब क्या होगा एक है excess code answer और musical tone तो musical tone तो नहीं होगा answer करना भी नहीं होता की मतलब की एक तरह से same meaning है code का है ना code मतलब भी किसी चीज को खोलना और की मतलब भी किसी चीज को open करना ठीक है तो option number 20 का सही answer होगा next question देखो why do many people not like to buy or read books why do many people not like to buy or read books बहुंच सारे लोग बुस पुस्ता खरीदना क्यों पसंद नहीं करते देखिए हम ना किसी भी answer को तभी सही कर पाएंगे कि जब हमें question अच्छे से समझ में है ठीक है तो question को समझना बहुत ज़री होता है ठीक है देखिए because they do not have time for it क्योंकि उन लोग के पास समय नहीं है यह गलात है because they do not understand books क्योंकि उन लोग बुक को समझते नहीं बुक को समझते नहीं ऐसा तो नहीं पढ़ने तो आता है सबको ठीक है because they do not get books क्योंकि उन लोग को पुस्तके नहीं मिलती यह भी नहीं है option number 4 देखो because they think that books do not help them to getting in getting money क्योंकि उन लोग को लगता है कि जो पुस्तके हैं उन लोग वो पैसा बनाने में इन लोग का मदद नहीं करेंगे इसलिए उन लोग पुस्तक खरीदना पसंद नहीं करते है चले तो भी रगला question है hard work only for money and then plenty of play and pleasure this seems to be their rule of life main verb in the above sentences is यह जो sentence हमने पढ़ा है उपर इसमें main verb कौन सा है करके पूछा है main verb देखिए चार option है play rule plenty and seems अगर हम play के देखे तो play and pleasure यह तो एक तरह का phrasal verbs या दोनों एक नात यूज होने वाले words है play and pleasure ठीक है यहां पर यह नहीं होगा rules अगर हम देखेंगे तो rules of life यह भी नहीं है plenty तो एक तरह का adverb या adjective हो गया seems जो word है यहां पर इस sentence में आप देख पा रहे होगा this seems यह ऐसा लगता है की यह हमारा main verb हो जाएगा option number D इसका सही answer है अगला कुशन देखो many men and women are so many minded that they do not undertake any serious work that does not pay यह जो sentence है इसमें क्या पो लगे identify the sentence that correctly convert the above sentences using to for so that यहां पर आप ग्रामर का कुस्तान देखेंगे so that को to to format में change करना होता है तो उसमें करना क्या होता है महुत ही आसान है यह वाले कुस्तान पूछे जाता है याद रखिए करना कुछ नहीं होता जो लिखा है जहां पर so means होता है इतना ज्यादा तो यह इसके जगा में लिखना होता है double two इसका मतलब भी होता है इतना ज्यादा और जहां पर that लिखा होता है यह वाला इसके जगा में होता है लिखना होता है यह single वाला two तो यह इस format में sentence को change करना होता है, तो इस तरह से अगर हम option देखेंगे, चारो option देखिए, पहला option का है, many men and women two are money minded, तो यह नो तो नहीं होगा है, तो यह two गलत जगम लिखा है, दूसरा देखिए two money, यहाँ पर two इधर आगया है, शुरू में नहीं आएगा, तीसरा देखिए many men and women are two money minded, बहुत सारे लोग इतना ज़्यादा money minded होते हैं, की के जगमें आगया two, to undertake any serious work, तो option number c, इसका सही आंसर लग रहा है, many men and women are two money minded, to undertake any serious work that does not pay, ठीक है, two and two का use करना, किस के जगमें, so that के जगमें, so के जगमें, यह वाला two का use करते हैं, और that के जगमें, यह वाला two होगा, यूज करते हैं, तो I hope की clear हुआ होगा आपको, I hope की सारे questions और सारे जो passage का pattern है, concept हो आपको समझ में आ होगा, फ्रेंट वीडियो में, वीडियो अगर अच्छा लगा हो, तो एक like जरूर करिएगा, और अपने दोस्तों के साथ share जरूर कर सकते हैं, चानल में अगर new ह और हमारे साथ सीखना चारे हैं, तो चानल जरूर सबस्क्राइब करें, चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में, thank you so much for watching.